हम लोग हमदाबाद में थे जलसा किये आज दुपैर कुम हमदाबाद से मैं OVC साहब, साबिर कावलीवला साहब, माजीद हुसाइन साहब, हम सब हमारी पूरी टीम गुजराद हमदाबाद से ट्रेन पकड़के सूरत के लिए रवारा हुए कौन सी टेंट पकड़े बंदे भारत एक्सप्रेस, अरे मोदी जी, एक क्या हो रहा है, कभी बंदे भारत के सामने जनुवर आ जाते हैं, और सुनिये, आज सूरत पहुचने को 22 से 25 किलोमेटर बाकी था, क्योंकि वंदे भारत में स्क्रीन लगाया हुए, उसमें दिखता है क इतना किलोमेटर बाकी है, कब सूरत पहुचने वाली है ट्रेन, हम सब बैट कर देख रहे थे, इतने में ठार से पत्थर आकर गिरता है ट्रेन के काच के ओपर, बैरे श्रासादु दिलों वेसी सब बैट है हुए है, साबिर कामली वाला साब उनके पीछे है, मैं साइड मे हुआ पर एक काच आता है, और ट्रेन का काच कर देता है भूरी तरह से, मैं आपको फोटो दिखा सकता हूँ, वीडिया वाले के पास, मेरे पास मोबाइल में फोटो सब पड़े हुए, इतना भारी पत्तर है, कि ओ काच के पुरा क्रेक होगा, फिर एक दूसरा पत्तर आया बज़ एक मिनिट भी नहीं हुआ होगा, 10-15 सेकेंड में किसी ने दो पत्तर लगा, तार उठा के माल, वो यसी साफ ट्रेवल कर रहे है न, अरे तुम पत्तर बार लो मोदी जी, तुम आग पर सादो मोदी जी, लेकिन ये हक की आवास ना कभी रुकिये ना रुकेगी ना इंशालाओ, तारा कभी रुकेगी, आयम, हवा में बात नहीं करता वारिस पठाल, भुरूफ है, फोटो निकाला है, ट्रेन में हमारे साथ, पुलिस करमी भी थे, सब थे हमारे साथ, हमने दिखाया है